स्वागत है आपका GyanVeda चैनल पर। आज के लिए हम लेके आए एक ऐसा वीडियो जिसमें आपको मिलेंगे तीन सर्वश्रेष्ठ ऐसे चाइल्ड केयर प्लान्स जो म्युचुअल फंड कैटेगरी के हैं। वीडियो एंड तक देखिए तो आपको एक बीच में एक टिप भी मिलेगी एक्स्ट्रा। जैसे काफी लोगों के मन में ये शंका होती है कि अपने बच्चों की पढ़ाई कैसे पूरी करेंगे, उनकी शादी के लिए पैसा कैसे जमा करेंगे, म्युचुअल फंड इसके लिए कुछ फायदा कर सकते हैं क्या। तो हम ऐसे ही चाइल्ड केयर म्युचुअल फंड के बारे में आज बात करने वाले हैं। मुझ जैसे लोग काफी समय यही प्लानिंग करने में लगते हैं कि अपने बच्चों की शिक्षा के लिए, उनके शादी के लिए पैसे कैसे जमा करें, उनके व्यापार या व्यवसाय में हम कैसे हाथ बटा दें। जब भी हम भविष्य की योजना बनाते हैं तो हमें ध्यान में रखना चाहिए इन्फ्लेशन रेट या महंगाई का दर जो है वो कितना है और शिक्षा की लागत अभी कितनी है और 10, 15, 20 साल बाद कितनी होगी, तो हमें कितना पैसा जमा करने की जरूरत है। बचत करते समय हम कैसे कर सकते हैं, कुछ बचत जो अमाउंट है, उसके बाद निवेश कहाँ कर सकते हैं, उसके बाद कुछ कर्जा लेने की भी जरूरत पड़ती है। तो हम ऐसा ऑप्शन ढूंढने की कोशिश करेंगे जिसमें जो कर्जा वाला पार्ट है वो कम हो जाए या फिर कंप्लीटली नील हो जाए। मैंने कुछ दोस्तों को देखा है जो अपने बच्चों से पहले ही उनके फ्यूचर के बारे में सोचने लगते। कुछ लोग जो होते हैं हमारे जैसे, वो बच्चे के जन्म के बाद में सोचने लगते हैं कि इसके भविष्य के बारे में क्या योजना बनाई जाए। अगर आप में से किसी ने नहीं किए तो जितनी जल्दी संभव है ये कर दीजिए। ज़्यादातर लोग जो विकल्प अपनाते हैं उसमें तो होता है कि एक फिक्स डिपॉजिट होता है, पीपीएफ अकाउंट है, सुकन्या समृद्धि योजना है, यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान्स है, कुछ लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, कुछ लोग एक मनी चिल्ड्रंस पॉलिसीज जो होती है वो निकालते हैं, कुछ लोग शेयर मार्केट में पैसा डालते हैं और म्युचुअल फंड में भी पैसे डाल सकते हैं। तो पीपीएफ और एसएसवाई और यूलिप पे भी हमारे कुछ वीडियो चैनल पे है, आप देख सकते हैं। उसके बाद हम आज वीडियो में देखने वाले म्युचुअल फंड ऑप्शन के बारे में। ज्यादातर जो चिल्ड्रंस केयर प्लान्स है उनका जो नियोजन होता है वो हम कर सकते हैं अपने लक्ष्य के अनुसार। हमें पता होना चाहिए हमारा लक्ष्य क्या है, हमारे हाथ में कितना टाइम है और हमारी जोखिम लेने की क्षमता कितनी है और बचत करने की क्षमता भी कितनी है। चीजें क्लियर होने के बाद अभी हम strategy बना सकते हैं। उसमें से पहली बात हमें ध्यान में रखना चाहिए, बीमा सबसे पहले कराना चाहिए। बीमा कैसे कराना चाहिए, कौन सा कराना चाहिए, इस पे भी हमारे चैनल पे वीडियो आपको मिल जाएंगे। जल्दी से जल्दी ये strategy शुरू करनी चाहिए और हमारा जो लक्ष्य है उसका एक नंबर अपने माइंड में होना चाहिए। उसके बाद हमें पता होना चाहिए अपने हाथ में कितना समय है और अंदाजा रिटर्न कितना मिल सकता है, इसका भी हमें अनुमान होना चाहिए। SIP में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो सबसे अच्छा है और जब से जैसे टाइम आता है अच्छा टाइम तो टॉपअप भी करना चाहिए।
चाइल्ड केयर प्लान की जो mutual fund ऑप्शंस है, वो सेबी ने एक कैटेगरी बनाई है सॉल्यूशन ओरिएंटेड funds की, जिसमें जो ओपन एंडेड एक्टिव funds होते हैं, उसकी लॉकिंग पीरियड होती है पाँच साल। और यह कम भी हो सकती है अगर आपका बच्चा 18 साल कंप्लीट कर देता है तो। ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर है। किसी भी बच्चे के लिए इन योजनाओं में पैसे जो है वो माता पिता तो डाल सकते हैं, दादा दादी, नाना नानी भी डाल सकते हैं, मित्र और रिश्तेदार भी इसमें पैसा लगा सकते हैं। चाइल्ड प्लान म्युचुअल फंड में हमारे पास कुछ विकल्प अवेलेबल है, जैसे Aditya Birla Sun Life का बाल भविष्य योजना है, Axis Children's Gift Fund है, H D F C children's gift fund, ICICI Prudential child care fund gift plan है, उसके बाद L I C mutual fund का चिल्ड्रंस गिफ्ट फंड है, S B I Magnum children benefit fund जिसका सेविंग प्लान हमने आज कंसिडर किया है, Tata Young Citizens Fund है, यूटीआई के दो प्लान है, एक है करियर फंड इन्वेस्टमेंट और दूसरा है सेविंग्स प्लान। SBI का जो इन्वेस्टमेंट प्लान है वो हमने नहीं पकड़ा क्योंकि वो काफ़ी नया है और हमारे पास कंपैरिजन के लिए ज़्यादा डेटा अवेलेबल नहीं है। किसी ने चैनल फर्स्ट टाइम विजिट किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए तो आपको नोटिफिकेशंस आते रहेंगे नए नए वीडियो के लिए। इस कैटेगरी में कंपैरिजन के लिए पहला जो फंड है उसमें है आदित्य बिरला का बाल भविष्य योजना जो 2019 में शुरू हुई थी। इसमें हम निवेश शुरू कर सकते हैं एक हज़ार रुपये के साथ। SIP पाँच सौ रुपये से शुरू होती है। इसका अलोकेशन होता है वो फ्लेक्सी कैप फंड के माफिक होता है और शुरुआत से इसने जो रिटर्न दिए है वो 13.9 परसेंट के आसपास दिए हैं। कैटेगरी में दूसरा फंड जो है वो Axis Children's Gift Fund जो 2015 में शुरू हो गया था। इसमें शुरुआत इन्वेस्टमेंट होती है पाँच हज़ार से और SIP एक हज़ार से शुरुआत होती है। इसका अलोकेशन जो है वो इक्विटी हाइब्रिड मतलब रिस्क फ्लेक्सी कैप से थोड़ा सा कम है, बट फिर भी इक्विटी का रिस्क तो है ही। इक्विटी में ज़्यादा अमाउंट और डेट में थोड़ा कम अमाउंट इसमें होता है और शुरुआत से इसने 13.3 परसेंट के आसपास रिटर्न दिए हैं। नेक्स्ट फंड इस कैटेगरी का है एलआईसी का mutual fund children's gift fund. उसमें ये 2001 से शुरुआत हुई थी और इसका प्रारंभ जो है पाँच हज़ार रुपये से होता है, एक हज़ार रुपये से SIP स्टार्ट होती है। इसका अलोकेशन थोड़ा रिवर्स है, डेट में ज़्यादा और इक्विटी में कम है, तो रिस्क कम है बट इसका रिटर्न भी जो है वो काफ़ी कम है। और इसमें अब तक जो रिटर्न दिए है वो 4.6 परसेंट के आसपास दिए, मतलब सेविंग अकाउंट जैसा इंटरेस्ट इसने दिया है। टाटा म्युचुअल फंड ने एक फंड शुरू किया 1995 में, जिससे आप शुरुआत कर सकते हैं सिर्फ पाँच सौ रुपये में और डेढ़ सौ रुपये से SIP स्टार्ट होती है। इसका जो अलोकेशन होता है वो फ्लेक्सी कैप फंड में होता है और शुरुआत से इसने 13.2 परसेंट के आसपास के रिटर्न दिए हैं। मतलब जिनकी बचत क्षमता काफी कम है वो लोग थोड़े-थोड़े पैसों से भी यहाँ पे बचत शुरू कर सकते हैं। बाद आता है SBI मैग्नम का चिल्ड्रंस बेनिफिट फंड, ये सेविंग प्लान जो 2002 में शुरू हुआ था। इसका जो आप शुरुआत कर सकते हैं पाँच हज़ार रुपये से और SIP एक हज़ार रुपये से शुरुआत होती है। इसका एलोकेशन जो है डेट हाइब्रिड, मतलब डेट में ज़्यादा और इक्विटी में कम। शुरुआत से इसने जो रिटर्न दिए है वो 10.7 परसेंट के आसपास दिए हैं।
आगे हम देखते हैं UTI children's career fund का सेविंग प्लान, जो 1993 में शुरू हुआ, मतलब सबसे ओल्ड fund इसको बोल सकते हैं। इसका जो आप शुरुआत कर सकते हैं एक हज़ार रुपये से और SIP पाँच सौ रुपये से शुरुआत होती है। इसमें ज़्यादा एलोकेशन डेट fund में होता है और कम जो होता है वो equity में होता है। इसने जो रिटर्न दिए अब तक के वो 10.4 परसेंट के आसपास दिए हैं। UTI children's career fund का दूसरा जो ऑप्शन है वो investment प्लान का, जो 2004 में शुरुआत हुआ था, जिसमें आप एक हज़ार रुपए से शुरुआत कर सकते हैं, SIP पाँच सौ रुपए से शुरुआत होती है। इसका एलोकेशन उल्टा है, equity में ज़्यादा और डेट में कम। इसने हल्का सा ज़्यादा रिटर्न दिया है 10.8 परसेंट के आसपास। मतलब SBI का fund जो है उसने भी, या बाकी जो fund है एलआईसी छोड़ के, इन्होंने एफडी से थोड़ा ज़्यादा ही Returns हमें दिए हैं। कैटेगरी ने नेक्स्ट fund जो दिया है वो 2001 में स्टार्ट हुआ है, ICICI प्रूडेंशियल का child care fund gift plan, जिसमें आप शुरुआत कर सकते हैं पाँच हज़ार रुपये से और सौ रुपये से मात्र आप इसकी SIP शुरू कर सकते हैं। उसमें equity हाइब्रिड का जो Risk होता है, मतलब equity में ज़्यादा और डेट में एलोकेशन थोड़ा कम होता है। इसका जो रिटर्न है अभी शुरुआत से वो 15.9 परसेंट के आसपास, मतलब बाकी fund से अब तक के जो देखे हैं उससे काफी ज्यादा है। लास्ट fund इस कैटेगरी का HDFC children's gift fund, जो कंपैरिजन के लिए हमने यूज किया। ये प्लान स्टार्ट हुआ 2001 में। इसकी आप स्टार्ट कर सकते हैं पाँच हज़ार रुपये से और पाँच सौ रुपये से SIP स्टार्ट होती है। इसका एलोकेशन होता है equity में ज़्यादा और डेट में कम। और इसने अब तक जो fund हमने देखे हैं अभी तक उसमें 16.7 परसेंट का मतलब हाईएस्ट रिटर्न अभी तक जो हमने देखे हैं उसमें। काफी लोग सोचते होंगे कि ये चिल्ड्रंस प्लान है, चाइल्ड केयर प्लान है, तो इसमें हमें इनकम Tax में कुछ हमें माफी मिलेगी। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ये बाकी mutual fund के समान ही है। अब जो डेट वाले fund है जिसमें मतलब डेट का एलोकेशन ज़्यादा है, उसमें डेट टाइप का आपको इनकम Tax देना पड़ता है, जो आपको प्रॉफिट मिलता है उस पर। उसमें क्या होता है, अगर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन तीन साल तक का होता है तो आपकी इनकम में ऐड हो जाता है और उसके अनुसार आपका Tax कैलकुलेट होता है। तीन साल से ज़्यादा का जो होता है उसमें आपको 20 परसेंट से देना पड़ता है आफ्टर इंडेक्सेशन। अभी इंडेक्सेशन क्या है, डेट का Tax कैसा है, तो चैनल पे बाकी वीडियो पे आप देख सकते हैं। कि जो fund है जिसका ज़्यादा एलोकेशन equity में होता है, जो आपको लिस्ट में दिख रहे हैं यहाँ पे, उनमें अगर एक साल तक का investment है तो 15 परसेंट प्लस सेस आपको देना पड़ता है। एक साल से ज़्यादा लॉन्ग टर्म पकड़ा जाता है तो उसमें 10 परसेंट है। उसमें एग्जेम्पशन का भी क्लॉज है एक लाख रुपए तक। आपको चाहिए तो चैनल पे और आई बॉक्स पे इसका लिंक मिल जाएगा। बारी आती है इस सारे लिस्ट में top तीन fund कौन से है, उसमें हम देखते हैं थर्ड नंबर पे आता है UTI children's career fund investment plan, savings plan नहीं। दूसरा जो fund आता है वो ICICI प्रूडेंशियल का child care fund gift plan.
और पहला नंबर जिसको जाता है वो है H D F C children's gift fund. ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट हमने जो कंपैरिजन किया है उसमें ये top funds है। में हम जब कंपैरिजन इकट्ठा आपको दिखा रहे हैं, आपके सामने एक चार्ट दिख रहा है, चाहे तो वीडियो थोड़ा सा पॉज कीजिए या फिर रिवाइंड भी कर सकते हैं आप। इसमें हमने देखा है कि एच डी एफ सी सबसे ज़्यादा, उसके बाद आई सी आई सी आई यू टी आई का investment प्लान, उसके बाद SBI का सेविंग्स प्लान, टाटा यंग, उसके बाद Axis है, यू टी आई का सेविंग्स प्लान, एल आई सी है, और उसके बाद आदित्य बिरला। ये हमें रिटर्न आदित्य बिरला लास्ट में क्यों है, क्योंकि दो साल से ज़्यादा का डेटा हमारे पास अवेलेबल नहीं है। जहां जहां पे आपको ग्रीन कलर दिख रहा है उस उस साल के Returns में, मतलब last one year, two year, three years में इस fund ने इंडेक्स से भी ज़्यादा, और इसको किस इंडेक्स से नापा जाता है वो भी आपके सामने टेबल में दिख रहा है। आपको दिखता है कि उनके पास कितना पैसा अवेलेबल है investment के लिए, उसका एक्सपेंस रेशियो कितना है। आप उस हिसाब से देखिए कि एच डी एफ सी का रिटर्न भी अच्छा है और एक्सपेंस रेशियो भी बाकी मतलब दो नंबर और तीन नंबर के fund से थोड़ा सा अच्छा है। इस योजना में कुछ और चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी है, जैसे खाता जो होता है वो बच्चे के नाम पे होता है और आप जो पालक होते हैं पेरेंट्स, वो 18 साल तक इसको हैंडल कर सकते हैं। 18 साल के बाद आप बच्चों के नाम पे के आई सी कर सकते हैं। इसमें आप कितना अमाउंट Invest करना है उसकी कोई लिमिट नहीं है। और जो बैंक खाता होता है वो भी बच्चों के नाम पे होता है और इसका रिडेम्पशन होता है वो आप एक साथ कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा पार्ट में भी कर सकते हैं, जैसी आपकी ज़रूरत है उस अनुसार कर सकते हैं। जिन लोगों को इस योजना में stp करनी है तो आपको ऑप्शन है, आपको दैनिक होती है, डेली भी आप कर सकते हैं, वीकली कर सकते हैं, साप्ताहिक, उसके बाद हर पंद्रह दिन में कर सकते हैं, हर महीने कर सकते हैं, हर तीन महीने का भी ऑप्शन इसमें अवेलेबल है। ये सबसे अच्छी बात इस योजना में लगी हमें। इससे पहले और कुछ चीज़ें हमें समझना चाहिए, जैसे कि हमारी जोखिम लेने की क्षमता कितनी है, हमारा जो अप्रोक्सीमेट रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो कितना है, उस अनुसार हमें एक सही mutual fund चूज करना है। उसके बाद उसको उचित अवधि के लिए उचित stp से हमें investment करना चाहिए। पैसे कब निकालना है इसकी भी एक strategy हमें बनाना चाहिए। उसके बाद एग्जिट लोड कभी-कभी जो होता है, उसके बाद इनकम Tax कितना है, इसका भी हमें जानकारी होनी चाहिए, नहीं तो हमें जो रिटर्न मिल रहा है और एक्सपेक्टेशन है उसमें काफ़ी सारा डिफरेंस हो सकता है। जैसे हमने प्रॉमिस किया, आपके लिए एक सरप्राइज है कि एच डी एफ सी चिल्ड्रन का जो गिफ्ट प्लान है उसमें आपको 10 लाख तक का एक्सीडेंटल कवरेज का इंश्योरेंस मिल रहा है, वो भी फ्री, बिना किसी शुल्क के। आप जो भी राशि उसमें जमा करेंगे उसके 10 टाइम्स, मतलब आप चाहिए तो 1 लाख तक अगर अमाउंट भरे तो आपको 10 लाख तक का बीमा यहाँ पे मिल सकता है। उसका जो प्रीमियम है वो कंपनी देती है, आपके जेब से नहीं कटेगा। GyanVeda चैनल पर ऐसे आपको काफ़ी सारे वीडियोस मिलेंगे, निवेश पे, mutual fund, स्टॉक्स पे, आईपीओ है, बीमा है, इनकम Tax पे है। तो आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करें या शेयर करके बने रहिए, तो आपको काफ़ी सारा आपका तो फायदा होगा, आपके दोस्तों का भी होगा। बेल आइकन दबाइए तो आपको नोटिफिकेशंस भी आते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए काफ़ी धन्यवाद। आपकी यात्रा जो है investment की वो सुखद हो। Thank you, धन्यवाद।